समविदान संसोधन के अंदर 239 एये जिसका मैंने जिक्र किया उसमें इस संसत को गाजदानिक शेतर के किसी भी हिस्से के लिए और किसी भी कार्य के लिए कानून बनाने के लिए संपून अधिकार संसत को देने का काम दिया गया मानेवर समस्या कहां से समाब शुरू हुई 1993 से वियोस्ता चलिया रही थी कभी भारतिय जनता पार्टी सत्ता में आई कभी कॉंग्रेस पार्टी ने सासन किया कभी उपर कॉंग्रेस का सासन था तब हमारी सरकार थी तो कभी उपर कॉंग्रेस की सरकार थी तब नीचे हमारा स सासन था, मगर कोई जगड़ा नहीं हुआ सा, सब कुछ ठीक चल रहा था, क्यूंकि किसी की मनसा अधिकार हत्याने की नई थी सेवा करने की, कॉंग्रेस पाटी ने भी भाजपा के साथ जगड़ा नहीं किया, भाजपा ने भी कॉंग्रेस सरकार के साथ जगड़ा नहीं किया और बहुत अच्छे से चल रहा था, कोई डिस्प्यूट नहीं, कोई जगडा नहीं, 1915 में स्थिती बडली और यहां एक ऐसे दलकी सडकाराई, जिसका मकसद, मुझे कोई जिजक नहीं है कहने में, जिसका मकसद सेवा करना है ही नहीं, जगडा करना है। मानने अध्यक्जी, मानने अध्यक्जी, अनेक पार्टियों के मुख्यमंट्री रहें, अनेक पार्टियों की मिली जूली सरकार रही, सुद्धरूप से सरकार रही, मगर राश्ट्र सेवा करने में और जन सेवा करने में किसी भी पार्टी को कोई दिक्कत नहीं आई, मैं बा बात करूँगा प्रोब्लेम क्या है प्रोब्लेम ट्रांसपर पोस्टिंग के अधिकार का नहीं है विजिलन्स को कंट्रोल में लेकर बंगला जो बना दिया है इसका सत्य छुपाना है जो ग्रश्टाचार हो रहा है इसका सत्य छुपाना है मानने वर मानने वर मानने वर उसके बाद में पंद्रा में अचानक ही दिल्ली राजे सरकार ने एक विशय सर्कूलर निकाला जिसमे उन्होंने ट्रांसपर पोस्टिंग के अधिकार अपने हाथ में लिए केंद्रा सरकार ने एक नौटिफिक्रिशन निकाला उसको हाई कॉट में चेलेंज किया गया हाई कॉट का फैसला केंद्रा सरकार के पक्स में आया इसको सुप्रीम कौट में चैलेंज कर दिया गया उसमें खंडित जनादेश आया फिर सम्विधान पीट बनी सम्विधान पीट ने कुछ फैसले करकर नीचे फिर से दो जजों की बेंच को दिया उसमें भी सहमती नहीं बन पाई और फिर से सम्विधान पीट बनी जिसने अभी अभी फैसला दिया मानेवर वो जो इंटर्पीटेशन है वो इंटर्पीटेशन उन्होंने कानूनी और मॉरल दुरुष्टी से नहीं किया उन्होंने इंटर्पीटेशन कानून की स्थितियों का करते हुए ये कहा है कि फिर भी दिल्ली संगराज्य क्षेत्र के लिए हर प्रकार का कानून बनाने का अधिकार है वो अधिकार का उप्योग करकर एक वट हुकम एक notification निकाला गया है और वो notification इसलिए निकालना पड़ा कि संसत उस वक्त काम नहीं करें मतलब संसत बैठी नहीं थी बैठके चलने रहे तो notification निकला और संसत शत्र के अनुपस्तिती में जो जो notification निकला इसको मैं यहां लेकर आया हूँ जो आज सदन के चर्चा के लिए मैंने आप सब के सामने रखा है मेरा सभी पक्स के सदस्यों से विनंती है कि चुनाव जितने के लिए किसी समर्थन हासिल करने के लिए किसी पक्स का विदेग का समर्थन करना या विरोध करना ऐसी रादनीती नहीं करने चाहिए नय गठवंदन बनाने के अनेक प्रकार होते हैं विदेग और कानून देश के बले के लिए लेकर आते हैं इसका विरोध या इसका समर्थन भी देश के और दिल्ली के बले के लिए करना चाहिए अगर हमारी रादनीती में थोड़ी स्विक्रूति कम है तो सबको मिलाना है दिल्ली का जो होना है वो हो जितना ब्रष्टाचार होना है वो हो मंत्री कुछ भी करे मुख्यमंत्री करोडों के बंगले बनाए मगर हम वीपक्स में रहते हुए समर्थन करेंगे क्योंकि हमें गटवंडन बनाना है इस तरह से नहीं सोचना चाहिए मेरी अपील है मेरी अपील है मेरी अपील है वीपक्स के सदस्यों को कि आप दिल्ली की सोचे एलाइंस की मद सोचे एलाइंस से फाइदा नहीं होने वाला है एलाइंस होने के बाद भी पून अबहुमत से नरेंद्र मोधी प्रदान मंत्री बनने वाले है इसलिए इसलिए एलाइंस के कारण जनता के हीतों की बली मत चड़ाइए जनता सब देख रही है एलाइंस करकर आप अगर ऐसा सोते हो कि जनता का विश्वास हासिल कर दिया जाएगा जनता का विश्वास आपको मिला था मगर जीस तरह से 10 साल यूपीय ने सासन चलाया बारा लाक करोड के गपले गोटाले करे इसलिए आज वहाँ बैठे है और मैं फीर से कहना चाहता हूँ दिल्ली सरकार के गपले गोश्टाले ब्रश्टाचार को प्रचिन रूप से एलाइंस की गरज के कारण मदद करे हो पूरा देश देख रहा है और पूरा देश सुनाव में इसका हिसाब किताब करेगा मानेवर मैंने ये सदन के सामने रखा है बिलको मेरा सभी से निवेदन है कि एलाइंस के मद्ये नजर इस पर अपना अभिप्राइम न करे देश के और राददानिक छेतर के भले के लिए नूट्यालिटी से बात करे और वैसे भी मैं बता देता हूं विसेशकर कॉंग्रेस पार्टी वालों को कि ये बिल पारित होने के बाध वो एलाइंस में आपके साथ आने वाले नहीं है तो जो सच है वो करिए इतना हफिल कर गई अरिवाद को समब करें कि प्लेज कि मानने सदस्य आपको बोलने का मोका दिया जाएगा लेकिन आप बार बार उठोगे तो मोका नहीं दिया जाएगा यह सदन है सभी मानिस सदेशों आगर आपको मोगा दिया जाएगा आप एक पाल्टी के हो और आपको मोगा देंगे लेकिन बीच बीच में नहीं उड़ते हैं नितों का आपका समय खत्म हो जाएगा नो आप भी अपनी बात कहना अजी रंजन चोड़ी जी